तो आज हम बनाएंगे tasty and healthy Khajoor modak. इसे हमने बहुत ही कम चीज़ों से बनाया है और ये बहुत ही झटपट बन जाते हैं। इसके लिए हमें सिर्फ खजूर चाहिए और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स चाहिए बस। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और उसमें आधा कप मिक्स ड्राई फ्रूट डालेंगे। अब इस ड्राई फ्रूट को हमें ड्राई रोस्ट करना है करीब 1 से 2 मिनट के लिए और स्लो फ्लेम पे। हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जैसे ही हल्के से भूरे रंग के होना शुरू हो जाए हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा हो जाने के बाद हम इसे ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और इसको दरदरा पीस लेंगे। अब यहाँ पे हम लेंगे खजूर। तो खजूर के हम बीज निकाल देंगे और इसे हम लेंगे 2 कप। अब एक पैन में हम 2 चम्मच घी डालेंगे। जैसे ही घी थोड़ा सा मेल्ट हो जाए हम इसमें खजूर डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। जैसे ही ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए हम इसको स्पैचुला की मदद से मैश करते रहेंगे और मिक्स करते रहेंगे। थोड़ी ही देर में ये एकदम से मशी हो जाएगा और इकट्ठा होने लगेगा। तो बस यहाँ पे हम गैस बंद कर देंगे और इसको फ्लेम पर से हटा लेंगे। अब यहाँ पे हम डालेंगे 1/4 चम्मच इलायची पाउडर और ये जो ड्राई फ्रूट हमने क्रश किया था वो डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे हमने Modak का मोल्ड लिया है और इस मोल्ड को हम अच्छे से घी लगा देंगे। इसके बाद हम थोड़ा थोड़ा मिक्सचर उठाते जाएंगे और इस मोल्ड में डालते जाएंगे और हम Modak को शेप कर लेंगे। तो ये देखिए, ये हमारे Modak तैयार है। तो इसी तरीके से हम बाकी के सारे Modak बना लेंगे। ऊपर से थोड़ा सा कोकोनट डालकर हम इसको गार्निश कर लेंगे। तो ये हमारे क्विक और हेल्दी Modak तैयार है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा।